बारिस के मौसम में गर्मा गर्म चाय और गर्मा गर्म भजिये मिल जाए तो इस मौसम का मज़ा जो है वो हो जाता है दो गुना लेकिन इन सब के साथ अगर गर्मा गर्म म्यूजिक की विवस्ता हो जाए तो मज़ा जो है वो चार गुना हो जाता है और ऐसे ही स्पीकर की बात करेंगे और साथ ही जानेंगे क्या इस मौसम में यह आपके चाय पीने और गर्म गर्म भजीय खाने का मज़ा जो है वो चार गुना करेगा या नहीं मैं नरेंदर एक पर फिर अन्वॉक्सिंग चैनल के तमाम व्यूर्स का फिर से स्वागत करता हूं आज के इस वीडिय यूएंड आई फ्लेम सीरिज के इस पार्टी स्पीकर के बॉक्स की बात की जाए तो यहां उपर की तरप आप देखेंगे कि शायद कपूर को मेंशन किया गया है जो कि इसके ब्रांड एमिसेटर है यहां पर दिखा है कि आपको इस स्पीकर में एक मोबाइल स्टेंड भी भी मिलता है ताकि आप जो मूबी देख रहे हैं आप वेब सीरिस देख रहे हैं तो उसका एक्स्प्रियंस जो है वो काफी बहतर है लाइट को हाइलाइट किया गया स्पीकर में आपको LED लाइट मिलने वाली है कलर फुल जो यहां पर साफ तो पनजर आ रही है चार घंटे साथ से कनेक्ट करना हुआ अगर हम दूसरी तरफ की बात करें बॉक्स के तो यहां उपर कमपनी के लोगों की बात है बाइलेस स्पीकर लिखा हुआ है साथ यहां पर कुछ स्पीकर और उसके मूजिक से जुड़ी कुछ आपको सजेशन यहां मिल जाएंगे इंडिया की ब बात फ्रिक्वेंसी रेट लिखी हुई है बैटरी जो इसमें 1200 मह की मिलने वाली है यानि कि बैटरी बेकप आपको काफी अच्छा मिलेगा पावर सप्लाई आपको जो 0.5 एंपियर का आपको इसमें पावर सप्लाई यानि कि आप नॉर्मान आपके जो USB चार्जर होते हैं आप उससे इसको चार्ज कर सकते हैं इसमें आपको TF कार लगाने का ओप्शन मिलेगा आपको FM रेडियो मिल जाता है USB पें ड्राइब आप इससे कनेक्ट कर पाएंगे AUX connectivity भी मिल जाती है Bluetooth Colorful Light यानि कि ये तमाम चीज़ें ये स्पीकर में मिलने वाली है मीचे की तरब बात सको ऑपन करते हैं और कुछ इस तरह से इसका बॉक्स ओपन होता है काफी प्लें और वाइट कलर का ये बाक्स है इसके अंदर और इसके अंदर हमें ये हमारा मैं प्रॉडक्ट यानि की ए स्पलेम पाट्टी स्पीकर यहां पर रखा हुआ है इसको निकाल लेते हैं साथ ही हमें बॉक्स में एक हमें ये USB कीवल मिलने वाली है जो चार्जिंग का काम करेगी तो यार बॉक्स में काफी कुछ नहीं मिलता है यूएंड आई की हम पहले भी देखते आ रहे हैं कंपनी फाल्टू के कागच का खर्चा बचाती है और अच्छा है ये पॉलिशन जो है और प ये प्रोड़क्ट की यानिकी यू एंड आई के इस फ्लेम पार्टी स्पिकर की उपर की तरफ देखेंगे कंपनी नहीं आप अपना लोगो मेंचन किया है इस स्पिकर की खास बात है कि आप इसको इस तरह से रखेंगे यानिकि ये वर्टिकल शेप में रखा जाता है उप और आधि ओपर से हम इसकी बात कर लिए तो यहां आप देख़ार होगी कि आप आपको दिखाई दे रहा है यह कट जो है मोबाइल स्टेंड का काम करता है तरी से अपने फोन को यहां fix कर पाएंगे तो यह नहीं कि अगर आप वीडियो देख रहे हैं आप कोई वेब सीरीस देख रहे हैं आप यूट्यूब देख रहे हैं कुछ भी देख रहे हैं इवन आप अगर ब्लॉगिंग कर रहे हैं कहीं एक फिक्स जगह आपके पास ट्राइपट नहीं है तब आप इसको इस तरह से भी इस्तमाल कर सकते हैं तो कुल मिलाके यह एक अच्छा मोबाल स्टेंट का विकल्प आपको इस ट्रीकर में मिल जाता है बात करें आपर दूसरे स्पैसिफिकर की तो यहां आप देख पार हैंगे कि कंप्री ने यहां पर कुछ अलग तरह से यहां पर इस बार बटन दिये हुए इसमें यह रग्ड स्टैल में आपको बटन मिल जाते हैं यहां सबसे पहले आपको प्ले पॉस का बटन मिल जाता है उसके बाद आपको वाल्यूम को प्लस क करने का वाल्यूम को माइनस करने का यहां फिर आडियो ट्रेक को प्लस माइनस करने का एक आप्शन मिल जाता है यहां पर आपको एक मोड दिया गया है जिसकी मदद से आप इस स्पीकर में फीचर्स हैं उनको यूटलाइज कर पाएंगे यह आप आक्स मोड पर जा यूएसबी या पैन ड्राइब इसमें रहा पाएंगे नीचे की तिरफ आप माइक्रो कार्ड टी एफ कार्ड जो रहते हैं उसको इस्टॉल कर पाएंगे डीसी यादि यह आपका पावर केवल के लिए दिया गया साथ यहां पर एक आपको मिल जाता है ओन आफ का स्विच तो यह रही इसके बैक साइड की बात वहीं अगर हम इसके फ्रेंट साइड में करें तो फ्रेंट साइड में आपको कुछ और नहीं मिलने वाला है नीचे के तरब भी आपको कुछ नहीं मिलने वाला है अब बात कर लेते हैं इसके डिजाइन की तो डिजाइन का कुछ ऐसा का पेटर्न यानि कि अगर मैं इसको इस तरह से आपको हाथ से करके दिखाऊं तो जो है यह रच्ट टाइब का है यानि कि इस पर आसानी सी स्क्रेच नहीं पढ़ेंगे कभी गलती से आपकर इसी घर जाता है तो टूटने का ख़तरा भी जो है प्रवासा कम हो जाता है तो कुल मिलाके काफी अच्छा और काफी यूनिक इसको जो है एक डिजैन दिया गया है तो हम जल्दी से इस स्पीकर को आप आउन कर लेते हैं आउन के लिए यहां पर एक स्विच्च जो हमने बताया था ओन आफ का जो दिया हुआ है इसको हम आउन क के बाद इस स्पीकर में है वाओ तो यह आटोमेटिक ब्लूटूथ मोड पर है और आप देख पार होंगी कैसे स्पीकर में जो है LED लाइट से यहां पर ब्लेंग कर रही है हम इसको जल्दी से अपने फोन से कनेट करते हैं और देखते हैं कि किस तरह से जो है इसकी कनेक्ट अटिविटी होती है तो यहां पर मैंने एक फोन लिया है और इस फोन में हम यहां पर इसको सर्च कर लेते हैं तो यहां पर आप देखेंगे कि यूएस बी जो है 5256 जो इसका मोडल नमर वो आ गया है इसको पेर करते हैं और यहां पर यह स्पीकर कनेक्ट हो गया है आप देख पार होंगे कि कनेक्ट इंग फोर मेकिंग कॉल एंड मीडिया प्लेबैक यहां कि आप इससे हैंट फ्री कॉलिंग भी कर पाएंगे यह काफी अच्छी बात है इसमें विल्ट इन माइक दिया हुआ है और यह लाइट डार्क सेट्स में लाइट्स कुछ इस तरह की नजर आ रही है और काफी यूनिक लग रही है आप देख पार होंगे बहतरीन टाइप का इसका एक लुक निकर के आ रहा है चलिए लगे हातों हम इसको इसके साउंड को भी हम टेस्ट कर लेते हैं एक छोटा सा गाना बजा के साउंड की अगर बात की जातों साउंड लाउड है काफी लेकिन साउंड में जो बेस होना चाहिए वो थोड़ा सा यहां पर मुझे लगता है कि कम है लेकिन जब कीमत की बात आती है क्योंकि इसकी कीमत है 1499 रुपे 1499 रुपे तो किस कीमत में आपको इतना बहतर साउंड साउंड शाहिए दूसरे स्पीकरश में नहीं मिलेगा इसके मोड की बात की जाए तो यहां पर इसको लाइट जो है देग पर होगे और double push करने पर यह light on हो जाती है तो आपको अगर यह light irritate कर रही है तो आप इस light को इस तरह से on off कर सकते हैं वहीं single push करने पर इसके जो mode है वो change होते हैं जैसे कि यहाँ पर FM mode यह change गिया और यह FM mode पर चार्च पा है single push AUX mode अगली बार पुश करने पर यह AUX mode पर जा रहा है Bluetooth mode अगली बार पुश करने पर यह Bluetooth mode पर आ जाता है यहाँ पीछे की तरब आपको एक USB port मिलता है आप इस तरह से अपनी pen drive को attach कर सकते हैं यहाँ पर आप देख पर होंगी मैंने pen drive को attach कर दिया है इस तरह से आप pen drive इसमें लगा सकते हैं और गाने का मज़ा ले सकते हैं यहाँ पर आपको नीचे की तरब TF card का option मिली जा है लगे हाँ तो हम इसको एक बार चार्ज करके भी देख लेते हैं तो यहाँ चार्जिंग के लिए यहाँ पर हमने केवल एक लगा ली है और हम normal USB केवल की charging केवल है और इस तरह से हमने इसको बंद कर दिया है तो यहाँ पर पता कैसे चलेगा कि यह चार्ज हो रहा है यहाँ आपको एक LED जलती हुई नजर तो आ रही है लेकिन वो LED यहाँ पीछे की तरफ आगर आप मैं आपको दिखाऊँ तो पीछे की तरफ आपको थोड़ा सा जो है संगर्स करना पड़ेगा देखने के लिए यहाँ इस तरह से यह LED यहाँ आपको दिखाई देदी जलती हुई तो LED की मुझे लगता है कि जो पोजिशन है वो थोड़ी से ठीक नहीं है क्योंकि आपको चार्जिंग हो रहा है यह देखने के लिए थोड़ी मशक्कत करनी पड़ रही है हाला कि चार्ज हो रहा है अच्छी बात है और आपको यह चार घंटे का बैक अप देगा फुल चार्ज होने के बाद इस स्पीकर में आपको यहाँ पर एक कैरी स्ट्रिप भी मिल जाती है कैरी बैंट भी मिल जाता है क्योंकि कई कंपनेयां इस तरह की चीज़ें आजकल स्पीकर में देना बंद कर चुकी है तो यू एंड आई कंपनी का ये flame party speaker काफी कुछ बहतर नजर आता है अपने competitor speaker की तुलना में खास कर अगर इसकी कीमत की बात की जाए 1499 की कीमत है इस कीमत में आपको एक mobile stand speaker में यहां मिल जाता है साथ ही जो button की कुछ style है वो काफी कुछ अलग तरह से और काफी unique design के साथ दिया गया है साथ ही इसकी अगर body की बात की जाए तो आपको एक rugged speaker मिल जाता है थोड़ा सा जो है आसानी से अगर यह गिरता है कहीं कुछ रगड जाता है तो इसको stretch नहीं लगेंगे तो कुल मिला कि यार कंपणी ने इसका जो design है वो काफी unique बनाया है सब सची बात है कि अब तक जो speaker आते थे वो आपके horizontal आते थे यह आपको इस तरह से रखने पड़ते थे लेकिन आप इसको इस तरह से यानि की vertical रख पाएंगे और ये कहीं न कहीं अगर आप घर में एकर छोटी सी जगह है आप छोटा से space है तो बहाँ पर ये space काफी कम लेगा इसमें light है, DJ के हिसाब से, आबाज उतनी बहतर नहीं है लेकिन 1499 रुपे की कीमत में आपको इसकी sound निराश नहीं करेगा तो यार हम इस speaker को 10 में से 8 point देंगे और 8 point का मतलब है कि आप अगर 1499 रुपे इस speaker पर लगाते हैं तो कहीं न कहीं आपका पैसा बसूल हो जाएगा तो चलिए आज के वीडियो में इतना ही लेकिन जाने से पहले फिर वही जरूरी बात कि आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज इसे सब्सक्राइब करें साथी वैल आईकन पर भी आप क्लिक करें ताकि हमारा वीडियो है वो आपके पास सबसे पहले पहुँछें और आप एक नए प्रोटक्ट पार दोट्स के बारे में उसके features के बारे में उसके specificism के बारे में तमाम बातें जान सकें आज की वीडियो में इतना ही जल्दिक नई वीडियो के साथ फिर मिलेंगे तब तक नमस्कार जै हिंद जै भारत